Par value जिसको कई बार हम यूज करते हैं फेस वैल्यू के साथ, या एक और terminology यूज होती है प्रीमियम, या एक और terminology यूज होती है discount. यानी कि तीन तरह की terminology है, par value जिसको फेस वैल्यू बोलते हैं, दूसरी terminology है प्रीमियम, तीसरी terminology है discount. ये जो वर्ड्स हैं ये shares के साथ भी यूज हो सकते हैं, ये बॉन्ड्स के साथ भी यूज हो सकते हैं। यानी कि मैं ऐसा ही बोल सकता हूं par value of bond या par value of share या फेस वैल्यू ऑफ बॉन्ड या फेस वैल्यू ऑफ शेयर या प्रीमियम बॉन्ड में जो यानी कि बॉन्ड का प्रीमियम या discount बॉन्ड्स या प्रीमियम शेयर का या शेयर discount का। इसका मतलब ये आप ओवरऑल ऐसा समझने की कोशिश कीजिए कि जो फेस वैल्यू होता है वो उस कागज के टुकड़े के ऊपर लिखा होता है जो इश्यूअर लिख के देता है। यानी कि अगर कोई इश्यूअर है जो shares इश्यू कर रहा है, बदले में पैसा लेना चाहता है, जिसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो है कि इक्विटी शेयर वगैरह क्या होता है, तो ये जो शेयर का जो ये जो आ, कागज का टुकड़ा है उसके ऊपर जो प्राइस लिखा हुआ है, कभी टेन रुपीज है, वन रुपी है, हंड्रेड रुपीज है, इसको हम बोलते हैं par value या फेस वैल्यू। मगर कई बार जब कंपनी इशू करने निकलती है तो मार्केट में बड़ी डिमांड आती है उस शेयर की या उस बॉन्ड की, यानी कि इस शेयर की वैल्यू मार्केट कहती है ना जी ना, ये टेन रुपीज का नहीं है, ये तो फिफ्टी रुपीज का है। तो यानी कि जो एक्स्ट्रा फोर्टी रुपीज हैं ये प्रीमियम बन गया। यानी कि चाहता तो मैं इशू करना इसको par value या फेस वैल्यू पे था, मगर ये मार्केट में डिमांड इतनी क्रिएट हो गई कि उसका प्रीमियम बन गया। और कई बार वाइसा वर्सा भी होता है, मार्केट में कोई लेना ही नहीं चाहता तो कई बार कंपनी कहती है भाई साहब अच्छा ऐसा करो discount पे ले लो। ये शेयर terminology में तो ऐसा नॉर्मली यूज हो जाता है, मगर बॉन्ड की terminology में क्या होता है, बॉन्ड में जब मैं face value of the bond या par value of the bond, यानी कि हंड्रेड रुपीज का बॉन्ड है समझो मैंने अगर मैं इशू कर रहा हूं और उसका समझो कूपन जो रेट है वो टेन परसेंट है और यील्ड भी टेन परसेंट है। यील्ड क्या होता है वो एक सेपरेट वीडियो में है, कूपन क्या है वो सेपरेट वीडियो में, वहां पे आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं। अगर यील्ड बढ़ता है तो जो बॉन्ड की वैल्यू है वो घटती है। तो अगर यील्ड का रेट कूपन के रेट से ज्यादा हो जाए तो ये जो par value है, जो face value of the bond है, वो नॉर्मली discount पे चले जाता है। और अगर वाइसा वर्सा हो जाए, समझो यील्ड का जो रेट है वो कूपन के रेट से कम हो जाए, तो यही जो par value है, face value of the bond है, ये मार्केट में प्रीमियम पे चले जाता है। यानी कि समझो अगर कूपन रेट टेन परसेंट है और यील्ड एट परसेंट हो गया तो यही बॉन्ड प्रीमियम पे चले जाएगा, यानी कि हंड्रेड से ज्यादा पे चले जाएगा। और अगर यील्ड ट्वेल्व परसेंट हो गया और कूपन टेन परसेंट है तो यही बॉन्ड की वैल्यू जो है वो हंड्रेड से नीचे की तरफ आ जाएगी।
यानी कि बॉन्ड मार्केट में जब Trade होता है तो प्रीमियम या discount पे Trade हो रहा होता है, यानी कि par value या फेस वैल्यू से देखा जाता है कि प्रीमियम पे है या discount पे है। और कैसे, वो मैंने आपको बता दिया, यील्ड और कूपन देखा जाता है। और जो shares हैं, जब शेयर इशू करे जाते हैं तो तब पता लग जाता है कि ये प्रीमियम पे इशू हो रहा है या discount पे इशू कंपनी खुद कर रही है। यानी कि शेयर या बॉन्ड में थोड़ा सा माइनर डिफरेंस आ जाता है इस terminology को यूज करने के लिए, मगर दिमाग में रखो कि आसान चीज है। प्रीमियम का मतलब उस शेयर या बॉन्ड की डिमांड बढ़ गई और discount का मतलब उस शेयर या बॉन्ड की डिमांड घट गई। और par value फेस वैल्यू, जो कागज का टुकड़ा जब मैं इशू कर रहा था उसकी क्या वैल्यू मैंने लिखी।